तो आज हम बात करेंगे आपका जो लिवरो आफिस हमारा चल ला था उसकी दो क्लास आपके खतम हो चुकी है आज हम बात करेंगे उसकी कुछ सौटकट किस और उसके एक्स्टेंसियन के बारे में जिससे आपके कोस्टन आंसर बनते हैं और जो अभी 2020 जुराई में आपके एक आपको लगबग इसी में से कोस्टन आपको इसी प्रकार से मिलेंगे तो ये कोस्टन आप बिलकुल तियारकर लें इसकी एकसराइज है बेसिक लिए आपकी और जब भी मैं कतम करूँगा एक एकसराइज उसके बाद पर लिंको आपको बता उन को वॉसकी deliver elongate आजा हैं shortcut की extension जो जो इसमें यूद होते हैं तो question जो answer बनेंगे लगबग इसी में से बनेंगे hundred percent आपके सारे answer आपको इसमें से मिल जाएंगे तो चलिए देखते हैं यह किस बगार से काम करती है मैं practically बता दूँगा मैंने office header use किया हुआ है यहां पर लिवरा open किया हुआ है और पहला जो shortcut की है इसमें control आ रहे हैं control ए है यानि कि control ए दबाएंगे तो आपको क्या होगा यहां पर सारी लिख्यों यह मैं scan उसार नहीं बता रहूं मैं आपको प्रेटकल करके बता रहा हूं बाकि आपको पीडियाप दे दूँगा उसका लिंक मैं वीडियो को डिफ्यूसर में डाल लूगा या वेबसाइट पर दे दूगा यहां आपको वार्टसर पर दे दूगा जो लोग वार्टसर पर जूड़े होंगे न्यू फाइल ओपन करने के लिए सौर्टकुट किस्ट क्या होगा यहां पर आपका लिबरे ओफिस का ओफिस राइटा न्यू ओपन हो गया दे सकते हैं आपर दो इससमें विंडो ओपन हो गई एक यह पहली बार जिस पर हमने टेक्स लिखा था और दूसरी आपकी यह ना है उसके लिए क्या सौर्कट की है सिफ्ट कंटोल और ओ तो यहां पर दबाते हैं पहले सिफ्ट कंटोल और ओ इस पर गार से देखिए प्रिंट प्रिव्यू आपका आ जाएगा यानि कि अब जब आ प्रिंट करेंगे तो आपको उसी पर गार का दिखेगा इससे वाप है दूसरी सौर्कट की है सिफ्ट प्लस कंटोल प्लस एस यानि कि सेव एस करना है उसके लिए है या फिर अन लोकेशन में आपको सेफ करना है उसके लिए सिफ्ट कंटोल और एस सिफ्ट दबाते हैं कंटोल और एस दबाया हमने तो आप इसमें अलग-अलग फॉर्मेट मे print करने के लिए है control q है shortcut की control q दवाएंगे तो इसको close करने के लिए है अपने software को close करना है उसको close कर सकते हैं उसके बाद control x है यानि कि अगर आप पो cut करना है तो control x है same way shortcut की है paste करना है control v है आपकी यहाँ पर मैंने paste कर दिया उसके बाद paste special करना उसके लिए shift shift control और वी है, shift control और भी, paste special करना है, किस format में करना है वो आपसे पूछेगा, उससे आप paste कर सकते हैं, यहां पे, उसके बाद है, control Z है आपका undo करने के लिए, control Z और control Y है, redo करने के लिए, same way shortcut की है, उसके बाद repeat and action, repeat and action करने के लिए, shift, control और Y है, यहाँ पे shift control और दबाएंगे तो repeat console action होगा यानि कि जो आपने last time को redo किया होगो वो आपको नीचे paste करता चला जाएगा उसके बाद find खोजने के लिए आपको क्या है कोई चीज आपको search करना है control F दबा देंगे यहाँ पे आपको यहाँ पर find menu आजाएगा यहाँ से आप उसको खोज सकते हैं कोई वर्ड आपको search करना है control Y है control H है आप पर find और replace अगर कोई से उसके बाद है सब super script लिखना है तो control shift और P दबाना है सबसे पहले आप अपको लिखना है तो control shift और P कर देंगे तो और आपको पूरा paragraph दो है वह किसमे हो गया इसक्रिप्ट में हो गया control Z करते हैं वापस आते हैं control shift और P super script के लिए इसमें सारी लिखी होई है आपको कोई दिक्कत नहीं होगी अगर नहीं भी होगी तो मैं आपको बता दे रहा हूं बाकी लगबग में मैंने सभी लिख दिये control r select all के लिए control the justify के लिए control d double underline के लिए सारे चीज़े लगबग मैंने आपको दिक्कत होने नहीं चाहिए तो इदे के control d दबाया है यहाँ पर double underline आपकी आ गई तो इस लगबग है सारी चीज़ आपकी काम करेगी कोई आपको दिक्कत नहीं होगी उसके बाद है olfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolfolf सब्सक्राइब लाएगा तो यह सारी स्की की हैं आप नोट करते चलिए और उसके बाद आपको सर्च करना है ANTIM सर्च को करना है तो कंट्रोल सिफ्ट कंट्लोश सिफ्ट ऑर एफ आप दमाना लाउडल स्थर्च आप को सब्सक्राइब है वो आपको आजाएगा आपके सबी में होती है यह कॉमन है आपकी सेलेक्ट करना है आपको कोई चीज वर्ड तो सिप्ट दबाके एरो से आप इसको सेलेट कर सकते हैं यह सेम आपके फीचर था उसमें तो यह सबी के में आपके सेम है होम बटन है अगर आपको होम बटन दबाएंगे तो आपका होम पर चला जाएगा आपका उसके बाद होम और सिप्ट दबाएंगे तो उससे आपका क्या होगा बिगिनिंग टू सेलेक्ट शुरुबात आएंगे आपके सेलेक्ट हो जाएगी और उसके बाद है कंट्रोल है उसके लिए आपका help menu open हो जाएगा यहां से सीधे आपके page पर चला जाएगा वो website पर उसके बाद आपका F2 दबाएंगे तो formula बार open हो गए F2 दबाएंगे तो आपका यह formula बार activate हो गया यहां पर आप देख रहे हैं इस्क्रेंट पर उसके अदर control F2 इंसर्ट फील आजाएगी control F2 दबाएंगे तो इंसर्ट फील आपके सामने जाएगे जो फील्ड आप देने चाहते हैं प्येज करेक्टर रिफ्रेंस वह आपका open हो जाएगा उसके बाद है आपका F3 complete auto text complete आपका यहां पर अभी यहां पर not found बता रहा है कोई है नहीं control F3 आपका बायोग्राफिक open करने के लिए यहनि कि open data source view आपका यहां पर दिखाता है उसके बाद F5 है navigation के लिए यहां पर आपका navigation है यानि कि heading table आपने जो डाली है उसको direct open करने के लिए यहां पर उसके बाद navigation go to direct जाना जाते हैं तो उस control shift और F5 जो है आपकी direct उस पर चली जाएगी page number जो भी आपका होगा जाने कि आपने डाला होगा उस पर वो आपको ले जाएगा यहां पर अबी टेबल बगरा कुछ नहीं हमारा heading पड़ी हुई है और कुछ नहीं इसमें paragraph only दिया गया है F7 है आपका spelling चेक करने के लिए हां पर दबाए आपने F7 से spelling चेक कर रखते हैं आपको मैं कुछ important extension है जो कि आपकी Microsoft Microsoft तो आपने कर सकते हैं Microsoft यह आपकी word processing जो आपके लिब्रा ओफिस Libre Office की writers की हैं आपकी जो कि कुछ important है इसमें कुछ अलग है जैसे कि पहली हमारे पास है .cvs common separated value file इनके full form भी आ सकते हैं और extension अगर माले पूछेगा .cvs का मतलब क्या है तो आपको बताना पड़ेगा common separated value file यह आपके आएंगे important question है .db आपकी database file का extension हो गया .doc Microsoft word document हो गया .docs Microsoft word open XML document हो गया .dotx word open XML document template .fodp open document flat XML presentation यह आपके में ज्यादा है क्योंकि यह जो आपका software इसमें कई सारे function आपको मिलते हैं उसके बाद है आपका .fods जो कि open document flat XML spreadsheet उसके बाद है आपका .fodp open document flat XML document आप बिलको इसको note कर ले .pdf आपको मिल जाएगी घर्माने की जोट नहीं है आप बिलको इसको त्यार कर ले .odb open document database .odf open document formula मैं और जूम कर दे रहा हूं जिससे कि आपको clear देखे इसकी इसकी इसूट लेना चाहते हैं तो आप note भी कर सकते हैं उसके बाद है आगे चलते है .ods open document spreadsheets .otg open document graphics template .otg open document presentation template .ots apache open source extension most important हैं ये सारे .pdia वो की portable document format file .pptx powerpoint open xml presentation उसके बाद है .psw pocket word document उसके बाद है .sad star office drawing .sdc Apache open office calculator specs .sd .sd का है star office presentation .sdp है star office presentation file .sdw star office writer text document .slk symbolic link file .smf smart math formula file यह सारी फाइले जब आप सेव करेंगे तब आपको यह help लेंगी उसी बेकार से कुछ और फाइल हैं यहाँ पर हमारे पास open document file text .odt हो गया open document file text template .odt open document file master document .odm html हो गया यहाँ पर html document हो गया ओर ओर टी एच हो गया ॉड्स ओर टी एस उसी बगार ओडी जी ओर टी जी यह सारी मैंने आपको बता दी हैं उसी में .htc है यहाँ पर start office calculation template .htd apache open office drawing template .hti star office presentation template .htw star office document template most important है यह सारे .sxc है यहाँ पर start office calculator spreadsheet अब यानि कि इसमें जो जैसे calculator आपका यूज होता है word में भी और excel में भी यूज करेंगे तो उसका जो extension है वो अलग हो जा रहा है .htc में अलग हो रहा है आपका word में जो है वो calculator अलग हो जा रहा है नाम तो यह आपका यहाँ पर different रेखने को मिलेगा उसके बाद है .xsg apache open office master document और last है sxi जो है आपका star office impress presentation उसके बाद है sxm smart math formula .sxw star office writer document .uof uniform office document .uop uniform office presentation .uos uniform office specs .uot uniform office document .vhd visio drawing file .vhdx visiodrawing .wdb microsoft word database उसके बाद है .wps microsoft works word processor document .wri microsoft writer document .xls excel express seat हो गए आपकी उसके बाद .xlsx microsoft excel open xml express seat तो यह थे आपके कुछ most important shortcut keys और आपके file extension जो आपके 2020 में आएंगे आपको जरूर आएंगे guaranteed आएंगे इसको बिल्कुल आप त्यार कर लें एक दिन का time है आप एक दिन में आप इसको आराम से त्यार कर सकते हैं सारे shortcut keys most important है इसको आप जरूर समझें क्योंकि नए है कुछ shortcut keys इनके जो model paper मैं solve करवाओंगा तब मैं आपको सारे करें दोनों आप software यूज कर सकते हैं को जरूर नहीं कि आप इसी पर काम करें लेकिन जो questions आपको मिलेंगे वह इसी के मिलेंगे तो मैं आपको जो question है वह इसी के आपको बता रहा हूं इसमें आपके question मनते हैं जैसे कि what is for formatting क्या होता है explain page layout क्या होता है explain portlet आपका printing document क्या होत होता है इसमें ID tools system या आपका क्या होता है इसमें PDF file saving यह तो इसी पर गार को इसमें बनेंगे तो इसलिए आपको यह पढ़ना और सबनना जरूरी मैं आपको सारे menu और सारे option बता दी है basically logically है आप इसको अपने आप जैसे practical करते हैं उसी तरह से आपको इसको लिखना है तो आ calculation कहा सकते है इस पेट सीड उसके बारे में हम लोग बात करेंगे तो thank you for watching